हाय लवली लेडीज, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम की, जो ऑलमोस्ट मुझे लगता है हर लेडी, हर वाइफ, हर मॉम फेस करती है। उनको kichen के काम के कारण वर्कआउट का टाइम नहीं मिलता, क्योंकि इस लॉकडाउन में सारी की सारी लेडीज मुझे लगता है सबसे ज़्यादा टाइम kichen में ही स्पेंड कर रही हैं, क्योंकि सारे मेंबर्स घर पे ही हैं। सो खाना बनाना एंड kichen के काम एंड ऑल, क्योंकि मेड भी अवेलेबल नहीं है। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ऐसा वीडियो जिसमें आप अपनी kichen में ही रह के अपना पूरा एक्सरसाइज रूटीन कंप्लीट कर सकते हैं। आप कैलोरी बर्न भी कर सकते हैं, आप वेट लूज भी कर सकते हैं। Because yup it is right, किसी ने कहा है वेट लूज की, वेट लूज की स्टार्ट जो होती है वो kichen से होती है। सो क्यों ना हम kichen को ही यूज करें, kichen के आइटम को ही यूज करें अपने एक्सरसाइज के लिए। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं स्वप्निला, आपकी होस्ट और दोस्त। ये है fitness tipster. Tighten your seat belt, let's rock and be sure to subscribe. Maximum जब हम लोग kichen में काम करते हैं तो हम करते हैं अपने हाथों का इस्तेमाल। तो हमारे लेग्स तो फ्री हैं, बैली हम चलते भी हैं तो वन या टू स्टेप ही चलते हैं। तो क्यों ना हम अपने लेग्स को अपने एक्सरसाइज का पार्ट बना दें। तो हमें करना क्या है, will start with the warm up. बहुत सिंपल सी एक्सरसाइजेस होंगी। आपको अपना जो फूड प्रिपरेशन का स्टार्ट है वो करना ही जॉगिंग के साथ है। How you will do this? 30 second you will jog like this and parallelly you can do all your work also like this, and this jog will continue 30 second. आपको जॉग करते रहना है। अगर आप थक जाते हैं तो आप 30 सेकेंड के लिए वेट करिए। 30 सेकेंड के बाद 10 सेकेंड का ब्रेक दीजिए। 10 सेकेंड के बाद आप फिर से 30 सेकेंड का एक और रैप ले सकते हैं। एंड मीनवाइल आप अपने नीज को जितना ऊपर लेके जाएंगे उतना ही आपका हाई राइज एक्सरसाइज या कार्डियो होगा, राइट? सो ये तो हुआ हमारे फुल बॉडी के लिए एक एरोबिक एक्सरसाइज। नेक्स्ट, अभी आपको लेना है वार्म अप आपके each and every body part का। तो जब आपको खाना बनाने के बीच में थोड़ा बहुत टाइम मिले सौते करने के बीच में, आपको सिंपल एक नेक स्ट्रेच लेना है जिसमें आपको एक्सहेल डाउन करना है, chin on to your chest, inhale up, exhale down, inhale up. ये आपको 5 टाइम्स करना है, 5 to 6 times. Then you will go for side, so exhale right, inhale center, exhale left, again 6 count each side. Next you will come to your shoulders. You can take this stretch like this also, 6 forward and 6 backward, right? Now come to hip rotation.
Don't forget to inhale and exhale. Rotate your hips 6 times forward, 6 times anti-clockwise. Right, now little side bending. Perfect. Now you will come on the simple leg stretch. So what you have to do for this? Just stand like this, try to lift your leg on the side. And your left. 10 times right, 10 times left. And you are done with the warm up. अब हम आते हैं कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज में जो कि आप कर सकते हैं आपके किचन के आइटम्स को यूज करके। लाइक like, हमारे खाने का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? सॉल्ट। और सॉल्ट एक ऐसी चीज है जो कि हमारे यहाँ बल्क में ही रहता है। कोई भी पाव किलो या 50 ग्राम सॉल्ट नहीं रखता, सबके पास एटलीस्ट 1 केजी का ही पैक रहता है। That means वो डब्बा कहीं ना कहीं भारी होगा। सो, आपको करना क्या है, सॉल्ट तो हम डेली ही डालते हैं। सो सॉल्ट के डब्बे के साथ हम करते हैं वर्कआउट। मेक श्योर ढक्कन अच्छे से लगा के रखिएगा। तो ये डब्बा हमको फॉरवर्ड लेना है और हमको अपने हाथों को ऊपर नीचे करना है नमक डालने के पहले। सो 10 टाइम्स आप इसे अप एंड डाउन करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Then after आप जाएंगे side by side 10 times. How? 1 2 3. Exhale every time. Exhale side, inhale center. Exhale side, inhale center. ये एक्सरसाइज भी आपको करनी है 10 टाइम्स। इस एक्सरसाइज के साथ आप 10 10 10 के 3 सेट्स ले सकते हैं, बट मेक श्योर कि आपकी सब्जी या दाल जले नहीं। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो कि हम इस सेम डब्बे के साथ कर सकते हैं, हमको इसको पकड़ना है और इसको हमको अप एंड डाउन लेना है, जो कि स्ट्रेस देगा आपकी इस मसल्स को। नॉर्मली लेडीज के साथ प्रॉब्लम होती है कि उनका यहाँ पर फैट आके डिपॉजिट हो जाता है because of some reasons and लटकने लगता है। तो ये जो एक्सरसाइज है, ये एक्सरसाइज आपके इस फैट डिपोजिशन में बहुत हेल्प करेगी। So what you have to do, just hold this डब्बा लाइक this, उल्टा, it's not like this, like this, and drop it back and just up down. Make sure आपका डब्बा नीचे टच होना चाहिए। एंड आपको ये सेट लेना है 20 20 20, 3 सेट्स। सो 20 आप एक बार में ले सकते हैं, नमक डालने के बाद फिर से आप 20 ले सकते हैं। ऐसे ऐसे करके आपको 3 सेट्स करने हैं कंप्लीट। Now another one, हम जैसे ही किचन में काम करने जाते हैं सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस तरीके की चम्मच के साथ। इसकी विड्थ इतनी होती है या फिर ऑब्वियसली इससे बड़ा वाला भी आप लोगों के पास होता ही होगा, लाइक like जो मेरे पास है this one. ये आपको कहाँ हेल्प करेगा? ये हेल्प करेगा आपको आपका पोस्चर मेंटेन करने में। Like it will behave like a prop for you. So if you are keeping your hands up तो आपकी बैकबोन खुद ही स्ट्रेच हो जाएगी। What you have to do, just take this ladle, stretch and down 10 times. 1, 2, inhale up, exhale down, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. Perfect. ये हुआ आपका लेडल के थ्रू। नाउ अभी जब आपको खाना बनाने के बीच में थोड़ा बहुत टाइम मिल रहा है, जैसे अगर आप रोटी बेल रहे हैं या फिर जैसे आप सब्जी चला रहे हैं या फिर आप वेट कर रहे हैं, सिंपल सब्जी काटते समय एक बहुत सिंपल सा एक्सरसाइज जो आप परफॉर्म कर सकते हैं। आप आराम से अपने लेग्स को लिफ्ट करके ten ten times left and right जा सकते हैं, लाइक this. Every time आप इनहेल करके आपका लेग लिफ्ट करेंगे और एक्सहेल करके आपका लेग डाउन करेंगे। बहुत सिंपल एक्सरसाइज है लेकिन बहुत इफेक्टिव है। ये आपकी इनर थाइज को बहुत बेनिफिट देने वाली है। आपको टेन टाइम्स राइट से टेन टाइम लेफ्ट से इसे परफॉर्म करना है। नेक्स्ट, प्लेटफॉर्म के सपोर्ट से कुछ एक्सरसाइजेज हैं लाइक लंजेस एंड स्क्वाट्स जो बहुत इजी वे पे परफॉर्म होते हैं। अगर आप बिगनर हैं तब भी वो आपको बहुत बड़ा सपोर्ट देता है, right. So how to perform lunges with the help of your platform. आपको मीन वाइल कुकिंग करते में अगर थोड़ा सा भी टाइम मिलता है तो आप अपने प्लेटफॉर्म को इस टाइप से होल्ड करेंगे, आप स्ट्रेट खड़े होंगे, आपकी बैकबोन स्ट्रेट रहेगी और आपको सिंपल आपका राइट लेग पीछे लेके जाना है और आपको लेना है ये stretch. One two three. Make sure कि आपकी बैकबोन स्ट्रेट रहने वाली है और आपका ये लेग जाएगा 90 degree. As per your calibre आप जितना जाते हैं बिगनर लेवल पे that is okay. आपको 10 टाइम्स आपके लेफ्ट लेग से, 10 टाइम आपके राइट लेग से इस एक्सरसाइज को एज अ बिगनर परफॉर्म करना है। धीरे धीरे आप इसे बढ़ा के थ्री सेट्स में भी लेके जा सकते हैं, depends on you. Now third one, आपको ऐसे करके अपने प्लेटफॉर्म को होल्ड करना है, बैकबोन अगेन स्ट्रेट रहेगी, आपको एक्सहेल करके पुश करके नीचे स्क्वाट्स में आना है। सो ये स्क्वाट आप वाइड एंगल भी ले सकते हैं, आपके जो टोज हैं टोज रहेंगे थोड़े से बाहर की तरफ, या टोज आप स्ट्रेट करके भी करेंगे तो भी ये एक्सरसाइज आपको सेम बेनिफिट देगी। One two three four five and six, right. Now keep your legs together, same exercise six times again. One two three four five and six, and you are done with your whole body exercise. एक बार जब आपकी ये रूटीन में आ जाएगी तो मुझे लगता है less than half an hour आप ये सारा का सारा कवर अप कर लेंगे। And yes, you will also sweat like me, correct.
तो ये थी बहुत ही सिंपल सी कुछ एक्सरसाइजेस जो कि आप अपनी kichen में खाना बनाते हुए भी कर सकते हैं। रेस्ट्रिक्शन सिर्फ इतनी है कि अगर आपको लोअर बैक पेन है तो फॉरवर्ड बेंडिंग में थोड़ा आपको ध्यान रखना है। दूसरा, ऑब्वियसली अगर आप ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में एक डिफरेंस लेते हैं, अपना एक टाइम डिसाइड कर लीजिए कि आपको एक्सरसाइज कब परफॉर्म करनी है, लंच में या डिनर में। एंड मेक श्योर कि एक्सरसाइज के पहले आप, आपके जो मील का गैप है वो एटलीस्ट फोर आवर्स का होना चाहिए, फोर टू फाइव आवर्स का। तो वो आपको खाली पेट होने का एक एहसास दिलाएगा एंड आपकी एक्सरसाइज आपको डबल बेनिफिट देगी। राइट now third thing, अगर आप ये एक्सरसाइज कर रहे हैं तो ब्रीदिंग का बहुत ध्यान रखना है आपको। इनहेल एक्सहेल, वैसे तो मैंने ऑलमोस्ट सारा ही एक्सप्लेन किया है, बट फिर भी अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। Inhale and exhale throughout the routine आप जितना करेंगे तो वो आपको हेल्प करेगा आपके weight loss में, आपकी बढ़ाएगा लंग्स कैपेसिटी और आपको करेगा detoxify. So please be sure to subscribe my channel, be sure to like and इसी तरह के ढेर सारे वीडियोस मैं आपके लिए लेके आती रहूंगी। अभी के लिए इतना ही, आशा करती हूँ आपको ये पसंद आया होगा। Thank you.